स्वागत आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, थोड़ा आपको ये वीडियो सिक्स एम पर डेली मिल सके। ध्यान रखें ये ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट की अपॉर्चुनिटी, आप इसे मिस ना करें। लाइव अमन कोड से आपको डिस्काउंट मिलेगा ट्वेंटी परसेंट का, इंस्टीड ऑफ टेन परसेंट twenty percent है किसी भी कोड किसी भी एग्जाम में, तो आप इसे यूटिलाइज कर लीजिएगा। चलिए आज के दिन की शुरुआत अट्ठाईस April world day for safety and health at work जो है इसे आज के दिन ऑब्जर्व किया जाता है। देखिए इसे पहली बार जो है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दो हज़ार तीन में ऑब्जर्व किया गया था, सो that कि ऑक्यूपेशनल सेफ्टी हेल्थ इन सब इश्यूज पे जो है कंसर्न किया जा सके। और organisation example United Nation, ILO, communities, government bodies, ये सब जो हैं वर्क प्लेस में जितना प्रमोशन हो सकता है कि कैंपेन सेफ्टी को लेके, हेल्थ को लेके, इन सभी पे वर्क कर रहे हैं। और हर साल इस इवेंट को यूनाइटेड नेशन भी पोस्ट करता है। चलिए देखिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, हिमाचल प्रदेश ने हाल फिलहाल में कितने रोपवे प्रोजेक्ट जो हैं कितनी जो है साइन किए हैं, तो आंसर है इस क्वेश्चन का चार। चार डिस्ट्रिक्ट में ये रोपवे प्रोजेक्ट है और रोपवे प्रोजेक्ट भी पता होना चाहिए इन टोटल कितने हैं, तो सात रोपवे प्रोजेक्ट हैं चार डिस्ट्रिक्ट में। उसमें से एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ, कांगड़ा, कुल्लू, चंबा, सिरमौर, ये सब डिस्ट्रिक्ट हैं। यूनियन मिनिस्टर जो हमारे रोड एंड सेफ्टी है, रोड एंड ट्रांसपोर्ट हाईवे जो है नितिन गडकरी जी और चीफ मिनिस्टर जयराम ठाकुर, इनके द्वारा इसे इनॉग्रेट किया गया है। लागत इसमें दो हज़ार दो सौ साठ करोड़ के आसपास की आई है। और इसको प्रोजेक्ट को किसने अंडरवे किया है, तो ये national highway logistic management limited और आरटीडीसी जो है rapid transport system development corporation, इसके द्वारा जो है किया गया। ये एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में इसे जो है अनाउंस किया गया था इससे पहले। चलिए देखिए दूसरा क्वेश्चन आप सभी के सामने, गवर्नमेंट का जो मैक्सिमम पावर डिमांड इस समय जो है वो कितना हो चुका है, तो ये दो सौ एक गीगावाट का है। मतलब जो डिमांड है वो इंक्रीज़ हो रही है और जो जो प्रोडक्शन है वो डिक्रीज़ हो रहा है, तो ये एक कंसर्न है। पहले इससे पहले जो था डिमांड वो दो सौ के आसपास था गीगावाट का जुलाई बीस इक्कीस में, और अब दो सौ एक गीगावाट है जो एज ऑन अप्रैल अगर हम देखें तो ये एक कह सकते हैं स्टैगफ्लेशनरी शॉक है, क्योंकि जो को, कोल है उसका शॉर्टेज हो रहा है, तो इसके ऊपर जो है गवर्नमेंट को फोकस करना पड़ेगा। एवरेज स्टॉक सत्रह दिन का है और रिक्वायरमेंट उससे ज़्यादा की है, तो ये एक एनर्जी कंसर्न है जो इंडिया इस समय देख रहा है और बाकी वर्ल्ड भी देख रहा है यूक्रेन और रशिया की वॉर की वजह से। तो let's see कि इसमें क्या अपडेट होता है, जो डिमांड है उसको कंप्लीट किया जा सकता है कि नहीं। हाल फिलहाल में कौन से देश के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं जिन्होंने कहा है कि नाटो रिस्क टर्निंग है यूक्रेन के कन्फ्लिक्ट्स को लेके, जो कि वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट हो सकता है, तो आंसर है इस क्वेश्चन का रशिया। देखिए रशिया के जो मिनिस्टर हैं, इनके द्वारा ये स्टेटमेंट कही गई कि ये जो नाटो हेल्प कर रहा है या वेस्ट हेल्प कर रहा है यूक्रेनियंस की, ये एक तरीके से सीरियस कंसर्न हो सकते हैं जो कि इस वॉर को वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऐसा स्टेटमेंट है इनके द्वारा। ठीक है, मिनिस्टर जो हैं सैरेगी लेवरोल हैं, इनका नाम वैसे भी याद रखना है क्योंकि बहुत स्टेटमेंट इनके द्वारा दी गई है, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में जो है जर्मन ने भी हेल्प करी है और जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, इवन अदर कंट्री जापान हो गया, ये सब भी हेल्प कर रहे हैं, तो it can change into a world war, तो इसका कंसर्न बताया गया है। और अभी वैसे यूनाइटेड नेशन के जो हेड हैं वो भी आए थे रशिया में, उनके द्वारा भी डिस्कशन हुआ था। देखिए बॉर्डर हाट जो है इंडो बांग्लादेश बॉर्डर पे जो है अभी और ओपन होने वाले हैं, कौन सी स्टेट में, ठीक है, तो अभी दो साल के गैप में ओपन हो रहे हैं मेघालय में। तो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, ये हाट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं पीपल टू पीपल कनेक्शन के लिए, क्योंकि ये एक मार्केट एरिया जोन होते हैं जहाँ पे कंज्यूमर और प्रोड्यूसर जो है दोनों बेनिफिट्स ले सकते हैं। तो इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर में जो है दो और जो है हाट ओपन हो रहे हैं मेघालय की लोकेशन में, है ना। तो क्वेश्चन आपको मिल सकता है इसके ऊपर। पहली जो लोकेशन है ईस्ट खासी हिल डिस्ट्रिक्ट है, उसका दूसरा है नालिकाटा जो डिस्ट्रिक्ट है साउथ वेस्ट खासी हिल में। ये दो लोकेशन है जहाँ पे इससे पहले कोविड में जो है इनको नहीं ओपन किया गया था। ये joint border haat management committee है, उसके द्वारा जो है ये रीओपन किए गए हैं। चलिए देखिए, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने ये स्टेटमेंट मिल सकती है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कौन सा ऐसा देश है जिसने कंसर्न जताया है जेरूसलम को लेके, जो होली प्लेस है उसको लेके, तो इंडिया ने कंसर्न जताया है। देखिए इंडिया के द्वारा स्टेटमेंट दी गई है, इंडिया के जो यूनाइटेड नेशन रिप्रेजेंटेटिव हैं, deputy permanent representative R Ravindran, इनके द्वारा स्टेटमेंट कही गई कि जो अभी जेरूसलम लोकेशन में वायलेंस हो रहा है, जो टेरर अटैक हो रहे हैं, ये एक तरीके से बहुत बड़ा कंसर्न है, है ना। तो ये जो सीरियल इंसिडेंट्स जो हो रहे हैं, ठीक है, होली प्लेस में, इसके ऊपर जो है कंसर्न जताया गया है। तो ये सिर्फ एक स्टेटमेंट है जिसको हमें पता होना चाहिए कि ये स्टेटमेंट इंडिया ने दी है या किसी और ने दी है, तो ध्यान रखिएगा इसका। चलिए देखिए, म्यांमार की और नोबेल प्राइज़ विनर भी है, म्यांमार कोर्ट ने ऑन सांग जो है इनको कितने साल का जेल टर्म दिया है करप्शन की वजह से, तो पाँच साल का। तो आप वैसे भी जानते होंगे कि म्यांमार में जो है मिलिट्री कूप चल रहा है और उसी के चलते जो है म्यांमार में जो ऑन सांग सूची हैं इनको पाँच साल का जो है करप्शन के चार्जेस पे जेल टर्म दिया गया है। देखिए इनके ऊपर ग्यारह करप्शन चार्जेस लगे हैं और जो कि मैक्सिमम सेंटेंस पंद्रह साल का है, लेकिन इनको पाँच साल का मिला है, ठीक है। और उसके अलावा कुछ स्टेटमेंट भी दी गई हैं, जैसे कि इनके इनके ऊपर जो ब्राइब चार्जेस हैं वो टोटल जो है छः लाख डॉलर के हैं और जिसमें इन कैश छः लाख डॉलर है और ग्यारह पॉइंट फोर किलोग्राम के आसपास जो है गोल्ड है, जो कि इन्होंने एक्स यगुआन चीफ मिनिस्टर से लिया था और ये स्टेटमेंट खुद चीफ मिनिस्टर ने भी दी है। तो इसकी वजह से इन्हें जो है करप्शन के चार्जेस पे जेल हुई। चलिए देखिए, महत्वपूर्ण सवाल है, पूछा जा सकता है।
कौन से देश के प्रेसिडेंट हैं जो कि यूनाइटेड नेशन की स्टेटमेंट से एग्री करते हैं कि रेड क्रॉस को हेल्प करने के लिए जो है जगह देनी चाहिए यूक्रेन में, जितने भी वॉर के जो सिविलियंस हैं। तो रशिया के द्वारा स्टेटमेंट, क्योंकि अभी यूनाइटेड नेशन के हेड जो है वो मिले भी थे रशियन प्रेसिडेंट से, तो रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने इन प्रिंसिपल एक्सेप्ट किया है यूनाइटेड नेशन की टर्म्स को, इंटरनेशनल कमेटी जो है रेड क्रॉस की, जो कि एक तरीके से वॉर जोन में लोगों की हेल्प करती हैं, तो सिविलियंस की हेल्प के लिए ये अनाउंसमेंट जो है खुद रशिया ने भी कर दिया है। तो डेफिनेटली जो मैसेंजर ऑफ पीस है रेड क्रॉस सोसाइटी अब हेल्प कर पाएंगी, ठीक है, जो भी लोग फंसे हुए हैं ऐसे वॉर जोन एरिया में। लेकिन यूनाइटेड नेशन रशिया ने इधर ये भी स्टेटमेंट कही है, देखिए यूनाइटेड नेशन के अनुसार जो है जो रशिया कर रहा है ये यूनाइटेड नेशन चार्टर चार्टर जो है उसके अगेंस्ट है कि किसी कंट्री की टेरिटरी इंटीग्रिटी जो है उसको वॉयलेट किया जा रहा है। लेकिन रशिया की स्टेटमेंट अभी भी ये है कि जो यूक्रेन में रशिया कर रहा है वो स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन है, एक कंट्री की टेरिटरी इंटीग्रिटी को वॉयलेट करना उनका पर्पस नहीं है। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन आप सभी के सामने, रिसेंटली कौन सी सिटी है जो फर्स्ट सिटी बनी है जो कंट्री में जिसने हंड्रेड परसेंट डिजिटल बसेज जो है उसकी सर्विसेज दी है, तो मुंबई में। तो ये सर्विसेज एग्जैक्टली किसके द्वारा दी गई है, तो बृहन्मुंबई जो है मुंबई में है, ठीक है, Brihan Mumbai electric supply and transport BEST के नाम से है, इनके द्वारा ये सर्विसेज दी गई हैं। इंडिया का फर्स्ट फुली डिजिटल बस मुंबई में ये चलने वाला है और चल मतलब चल भी रहा है। Tap in out tap out जो फैसिलिटी है ये दी जा रही है। इसके लिए एक स्पेशली कार्ड भी वैलिड किया गया है जो कि अदर स्टेट्स में भी चल जाएगा, जैसे दिल्ली मेट्रो है इसमें भी चल जाएगा, ग्रोसरी परचेज करने में भी चल जाएगा। तो ये कार्ड भी लॉन्च किया गया है तो डैट की डिजिटल सर्विसेज जो हैं दी जा सकें। तो वन कार्ड वन नेशन के सर्विसेज भी इसी के थ्रू मिलने वाली। रिसेंटली कौन सी स्टेट के सीएम है जिसने मिनिस्टर्स एडमिनिस्ट्रेटर्स जितने भी हैं उन सभी को कहा है कि आप अपना असेट डिक्लेयर करें, तो यूपी ने कहा है एक तरीके से ये ट्रांसपेरेंसी जो है उसको लाने के लिए है कि जितने भी हाई ऑफिशियल्स हैं अगर उनके असेट्स जो हैं डिस्क्लोज होंगे तो एक ट्रांसपेरेंसी आएगी। तो इस वजह से सीएम के द्वारा अनाउंस किया गया है कि इनको एग्जैक्टली तीन मंथ में जो है अपनी अपनी फैमिली की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको डिक्लेयर करना है, और ये एक अच्छा प्रोसेस मैं समझता हूँ जो कि ये लाया गया है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। रिसेंटली कौन सी कंट्री है जिसने रिपोर्ट किया है दुनिया का सबसे पहला first human case H three N eight जो बर्ड फ्लू है, तो चाइना में आया है। देखिए ये जो बर्ड फ्लू है डेफिनेटली बर्ड में जो है ये फ्लू आया था, उसके अलावा ये हॉर्सेस में भी पाया गया, उसके अलावा ये डॉग में भी पाया गया, और कंफर्म जो रिसर्चर्स हैं उनके द्वारा जो है इसका कंफर्म भी बताया गया 1889 में ये पेंडेमिक के रूप में भी आया था, एशियाटिक फ्लू और रशियन फ्लू के नाम से। लेकिन अब पहली बार एक चार साल के बच्चे के अंदर सेंट्रल चाइना में H three N eight bird flu जो है पाया गया वायरस। तो ह्यूमन में ये सबसे पहला है। बच्चा जो है ये कहाँ से है, तो जुमियादिन सिटी है हैनान प्रोविंस में चाइना में, जहाँ पे ये केस कंफर्म आया। जो चाइना का नेशनल हेल्थ कमीशन है उनके द्वारा इस चीज़ को कन, जो है कंफर्म किया गया है। चलिए देखिए क्विक पॉइंट, हाल फिलहाल में किसान भागीदारी प्राथमिकता हमारी किसने लॉन्च किया, तो नरेंद्र सिंह तोमर। देखिए वॉरेन बफेट जो हैं इनको क्रॉस करके फिफ्थ रिचेस्ट मैन पूरी दुनिया में कौन बने हैं, गौतम अदानी, जो कि इंडिया के भी हैं ऑलमोस्ट, है ना। चाइनीज़ नेशनलिस्ट जो है कितने मारे गए हैं सुसाइड बॉम्बिंग में अभी हाल फिलहाल में कराची में, तो तीन। चलिए देखिए आज मैंने कल मैंने एक सवाल पूछा था दिलवारा टेम्पल का, तो आंसर बिल्कुल तोमार कविता के द्वारा बिल्कुल सही आंसर राजस्थान। और आज का सवाल देखिएगा फिफ्थ इनकारनेशन विष्णु जी का कौन सा है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइए। और मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifi study, so that कि आपको जो है क्लासेस मिल सके। सिक्स ए एम पे आपको क्लासेस मिलती है, रिपोर्ट एंड विन यूटिलाइज करिए। और दोस्तों ये आज आपके लिए लास्ट अपॉर्चुनिटी है कि आप 20% डिस्काउंट ले सकते हैं। 20% डिस्काउंट 28 लास्ट डेट पे है। लाइव अमन कोड यूज़ करिए, किसी भी एग्जाम में आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। आज 10% की जगह 20% है लाइव अमन कोड से, तो इसे मिस मत करना। किसी भी एग्जाम के लिए इसे यूटिलाइज कर लीजिए। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.